हरे कृष्णा, आज हम srimad Bhagavatam स्कंद एक, अध्याय सत्रह, कली को दंड तथा पुरस्कार, इसे शुरू करेंगे। सूत उवाच, तत्र गोमिथुनम राजा हन्यमानम नाथवत दंडहस्तम च वृषलम द्वशे नृपलाच्छन्नम। श्रीला सूत गोस्वामी ने कहा, उस स्थान पर पहुंचकर महाराज परीक्षित ने देखा कि एक नीच जाति का शूद्र राजा का वेश बनाए एक गाय तथा एक बैल को लाठी से पीट रहा था, मानो उनका कोई स्वामी ना हो। तात्पर्य, कलयुग का मुख्य लक्षण यह है कि निम्न जाति के शूद्र अर्थात ब्राह्मण संस्कृति तथा आध्यात्मिक दीक्षा से रहित मनुष्य प्रशासकों या राजाओं का वेश धारण करेंगे और ऐसे अक्षत्रिय शासकों का प्रमुख व्यवसाय होगा निर्दोष पशुओं को विशेष रूप से ऐसी गायों तथा बैलों को जान से मारना जो अपने स्वामियों अर्थात प्रामाणिक वैश्यों द्वारा आरक्षित होंगी। श्रीमद् भगवत गीता 18.44 में कहा गया है कि वैश्यों का कार्य कृषि, गोरक्षा तथा व्यापार से संबंधित है। कलयुग में पतित वैश्य गायों को पशुवध केंद्रों में पहुंचाने में संलग्न रहते हैं। क्षत्रियों का कार्य राज्य के नागरिकों की रक्षा करना है, जबकि वैश्य गायों तथा बैलों की रक्षा करने तथा उन्हें अन्न तथा दूध के उत्पादन में उपयोग करने हेतु होते हैं। गाय दूध देने तथा बैल अन्न उत्पादन करने हेतु होता है। लेकिन कलयुग में शूद्र जाति के लोग प्रशासकीय पदों पर हैं और माता एवं पिता तुल्य गायें तथा बैल वैश्यों द्वारा सुरक्षित न होने के कारण शूद्र प्रशासकों द्वारा संचालित पशुवध केंद्रों में भेज दिए जाते हैं। श्लोक नंबर दो, वृषम मृणाल धवलम मेहंतमिव बिभयतम वेपमानम पदेकेन सिदंतम शूद्रता रितम। बैल इतना धवल था कि जैसे श्वेत कमल पुष्प हो। वह उस शूद्र से अत्यधिक भयभीत था जो उसे मार रहा था। वह इतना डरा हुआ था कि एक ही पैर पर खड़ा थरथरा रहा था और पेशाब कर रहा था। तात्पर्य, कलयुग का दूसरा लक्षण यह है कि धर्म के नियम जो श्वेत कमल के समान निष्कलुष तथा श्वेत हैं, उन पर इस युग के असंस्कृत शूद्र जनों का आक्रमण होगा। भले ही वे ब्राह्मण या क्षत्रिय पूर्वजों की संतानें हों, लेकिन समुचित शिक्षा तथा वैदिक शास्त्र की संस्कृति के अभाव में ऐसे शूद्र तुल्य मनुष्य धार्मिक नियमों की अवहेलना करेंगे और धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति ऐसे मनुष्यों से भयभीत रहेंगे। वे अपने आप को किसी भी धर्म के अनुयायी ना होने की घोषणा करेंगे और कलयुग में धर्म रूपी निर्मल बैल को ही मारने हेतु अनेक वाद तथा संप्रदाय उत्पन्न होंगे। राजसत्ता को धर्मनिरपेक्ष अर्थात किसी विशेष धार्मिक सिद्धांत से रहित घोषित किया जाएगा। फलस्वरूप धर्म के प्रति पूरी उपेक्षा बरती जाएगी। नागरिक मनमाना कर्म करने हेतु स्वतंत्र होंगे और वे साधु शास्त्र तथा गुरु का सम्मान नहीं करेंगे। एक पांव पर खड़ा बैल इस बात का संकेत है कि धर्म के नियम क्रमशः विलुप्त हो रहे हैं। धार्मिक नियमों का आंशिक अस्तित्व भी अनेक अवरोधों से संशयपूर्ण रहेगा, मानो वह किसी समय लड़खड़ाकर गिरने वाला है। श्लोक नंबर तीन। गाम च धर्मदुगाम दीनाम वृषम शूद्रपदाहताम विवत्सामा श्रुवदनाम श्यामा यव समीचतीम। यद्यपि गाय उपयोगी है क्योंकि उससे धर्म प्राप्त किया जा सकता है, किंतु अब वह दीन तथा बछड़े से रहित हो गई थी। उसके पांवों पर शूद्र प्रहार कर रहा था, उसकी आंखों में आंसू थे और वह अत्यंत दुखी तथा कमजोर थी। वह खेत की थोड़ी सी घास के लिए लालायित थी। तात्पर्य, कली का अगला लक्षण है गाय की दुखी अवस्था। गाय दुहने का अर्थ है द्रव रूप में धर्म प्राप्त करना। बड़े बड़े ऋषि मुनि मात्र दुग्धाहार करते थे। श्रीला शुकदेव गोस्वामी गृहस्थ के यहाँ तब जाते जब वह गाय दुहता होता और वे अपने निर्वाह भर के लिए उससे थोड़ा दूध लेते। यहाँ तक कि पचास वर्ष पूर्व तक लोग साधु को एक गिलास दूध दिए बिना नहीं रहते थे। प्रत्येक गृहस्थ जल की तरह दूध देता था। सनातन धर्मी वैदिक नियमों का अनुयायी के लिए यह प्रत्येक गृहस्थ का धर्म है कि वह न केवल दूध प्राप्त करने हेतु अपितु धार्मिक नियमों को प्राप्त करने हेतु गायें तथा बैल रखें। सनातनी लोग धार्मिक नियमों के आधार पर गाय की पूजा करते हैं और ब्राह्मणों का सम्मान करते हैं। यज्ञ की अग्नि के लिए गोदुग्ध की आवश्यकता होती है और यज्ञ करने से गृहस्थ सुखी रहता है। गाय का बछड़ा देखने में सुंदर होता है और गाय को तुष्टि प्रदान करता है, जिससे वह अधिकाधिक दूध देती है।
किंतु कलयुग में बछड़े को गाय से उन कारणों से जल्दी से जल्दी विलग कर दिया जाता है, जिसका उल्लेख srimad Bhagavatam के इन पृष्ठों में नहीं किया जा सकता है। गाय अपनी आंखों में आंसू भरकर खड़ी रहती है और शूद्र ग्वाला कृत्रिम रीति से गाय को दुह लेता है और जब गाय दूध देना बंद कर देती है तो उसे काटे जाने हेतु भेज दिया जाता है। आधुनिक समाज में फैले हुए सभी कष्टों के लिए ये अत्यंत जघन्य कृत्य ही उत्तरदायी है। मनुष्यों को यही पता नहीं चल पाता कि आर्थिक विकास के नाम पर वे क्या कर रहे हैं। कलयुग का प्रभाव उन्हें अज्ञान के अंधकार में रखेगा। शांति तथा संपन्नता के समस्त प्रयासों के बावजूद उन्हें चाहिए कि वे गायों तथा बैलों को सभी प्रकार से सुखी रखें। अल्पज्ञ मनुष्य यह नहीं जानते कि गायों तथा बैलों को सुखी रखकर स्वयं सुखी कैसे बना जाए, लेकिन यह तो प्रकृति के नियम के अनुसार वास्तविकता है। इसके लिए हमें srimad Bhagavatam को प्रमाण मानना चाहिए और मानवता के पूर्ण सुख के लिए इन नियमों को अपनाना चाहिए। श्लोक नंबर चार, प्रपच्छ रथमारूढ़ कार्तस्वर परिच्छदम मेघ गंभीर या वाचा समारोपित कार्मुकः। धनुष बाण से सज्जित तथा स्वर्ण जड़ित रथ पर आसीन महाराज परीक्षित उस शूद्र से मेघ के समान गर्जना करने वाली गंभीर वाणी से बोले। तात्पर्य, दुष्टों को दंडित करने हेतु हथियारों से लैस राजसी प्रतिकार से संपन्न महाराज परीक्षित जैसा शासक या राजा ही कलयुग के प्रतिनिधियों को ललकार सकता है, तभी इस अधम युग का सामना कर पाना संभव हो पाएगा। ऐसे सशक्त प्रशासन अधिकारी के अभाव में सदैव शांति भंग होती रहती है। चुने हुए दिखावटी प्रशासक अधम जनता के प्रतिनिधि के रूप में कभी भी महाराज परीक्षित जैसे बलवान राजा की समता नहीं कर सकते। राजसी वेश अथवा राजसी शैली का कोई अर्थ नहीं होता, मनुष्य के कार्य ही हैं जिनकी गिनती होती है। श्लोक नंबर पाँच, कस्त्वं मच्छरणे लोके बलाधस्य बलान बलि नरदेवोऽसि वेशेन न नटवत कर्मणा द्विजः। अरे तुम हो कौन? तुम बलवान प्रतीत हो रहे हो, फिर भी तुम उन असहायों को मारने का साहस कर रहे हो जो मेरे संरक्षण में हैं। वेश से तुम देवतुल्य पुरुष बने हुए हो, किंतु अपने कार्यों से तुम द्विज क्षत्रियों के सिद्धांतों का उल्लंघन कर रहे हो। तात्पर्य, ब्राह्मण क्षत्रिय तथा वैश्य द्विज कहलाते हैं क्योंकि इनका पहला जन्म माता पिता के संयोग से होता है और दूसरा जन्म प्रमाणिक आचार्य या गुरु द्वारा आध्यात्मिक दीक्षा से सांस्कृतिक संस्कार के फलस्वरूप होता है। इस प्रकार क्षत्रिय भी ब्राह्मण के समान द्विज होता है और उसका कर्तव्य यह होता है कि वह असहायों को संरक्षण दे। क्षत्रिय राजा असहायों को संरक्षण प्रदान करने तथा दुष्टों को दंड देने हेतु ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाता है। जब जब प्रशासकों द्वारा इस नैतिक कार्य में अनियमितता आती है, तब धर्म की पुनः स्थापना हेतु श्री भगवान का अवतार होता है। कलयुग में बेचारे असहाय पशु, विशेष रूप से गायें जिन्हें प्रशासकों से सभी प्रकार का संरक्षण प्राप्त होना चाहिए, वे अंधाधुंध मारी जाती हैं। इस प्रकार के प्रशासक जिनकी नज़रों के सामने ये घटनाएँ घटती रहती हैं, केवल नाम के ईश्वर प्रतिनिधि हैं। ऐसे सशक्त प्रशासक वेश या पद के बल पर भले ही गरीब जनता के शासक बने रहें, लेकिन वास्तव में वे व्यर्थ के निम्न जाति के द्विजों की सांस्कृतिक संपन्नता के गुणों से विहीन पुरुष हैं। निम्न जाति के एक जन्मा असंस्कृत व्यक्तियों से न्याय या समता की आशा करना व्यर्थ है। अतएव राज्य के कुशासन के कारण कलयुग में प्रत्येक व्यक्ति दुखी रहता है। आधुनिक मानव समाज द्विज नहीं है। अतएव ऐसी प्रजा द्वारा प्रजा की सरकार जो द्विज नहीं है, कलयुग की सरकार होगी जिसमें हर कोई दुखी होगा। श्लोक नंबर छः। यस्त्वं कृष्णे गते दूरं सह गांडीव धन्वना शोच्यो अस्य शोचयान रहसि प्रहरण वधमर्हसि। अरे धूर्त, क्या तुम इस निर्दोष गाय को मारने का दुस्साहस इसलिए कर रहे हो कि भगवान श्री कृष्ण तथा गांडीवधारी अर्जुन दृष्टि से बाहर हैं? चूँकि तुम इस निर्दोष को एकांत स्थान में मार रहे हो, अतएव तुम अपराधी हो और वध किए जाने के योग्य हो। तात्पर्य, जिस सभ्यता में ईश्वर को देश निकाला दे दिया गया हो और जहाँ अर्जुन जैसा भक्त योद्धा ना हो, वहाँ कलयुग के संगी इस कानून विहीन राज्य का लाभ उठाकर एकांत पशुवध केंद्रों में गाय जैसे निर्दोष पशुओं का वध करने की व्यवस्था करते हैं। ऐसे पशु हत्यारे महाराज परीक्षित जैसे पवित्र राजा द्वारा मृत्यु दंड दिए जाने के पात्र हैं। जो अपराधी एकांत स्थान में पशु का वध करता है, वह पवित्र राजा द्वारा उसी प्रकार मृत्यु दंड पाने का भागी होता है, जिस प्रकार एकांत में अबोध बालक का वध करने वाला हत्यारा। श्लोक नंबर सात। त्वं वा मृणाल धवलः पादेन पदाचरण वृषरूपेण किम कश्चित् देवो न परिखेदयन्।
तब उन्होंने बैल से पूछा, अरे तुम कौन हो? तुम श्वेत कमल जैसे धवल बैल हो या कोई देवता हो? तुम अपने तीन पैर खो चुके हो और केवल एक पैर पर चल रहे हो। क्या तुम बैल के रूप में कोई देवता हो जो हमें इस प्रकार कलेश पहुंचा रहे हो? तात्पर्य, कम से कम महाराज परीक्षित के समय तक कोई गाय तथा बैल की दुर्दशा की कल्पना नहीं कर सकता था। अतएव ऐसा भयावह दृश्य देखकर महाराज परीक्षित आश्चर्यचकित थे। उन्होंने जानना चाहा कि वह बैल कहीं कोई देवता तो नहीं था जिसने गाय तथा बैल के भविष्य को सूचित करने हेतु ऐसी दुर्दशा बना रखी हो। श्लोक नंबर आठ। न जातु कौरवेन्द्राणां दो दर दंड परिरभिते भूतले अनुपतन्य अस्मिनः विना ते प्राणिना शुचः। कुरु वंश के राजाओं के बाहुबल से सुरक्षित राज्य में आज मैं पहली बार तुम्हें आंखों में आंसू भरे शोक करते हुए देख रहा हूँ। आज तक किसी ने पृथ्वी तल पर राजा की उपेक्षा के कारण आंसू नहीं बहाए। तात्पर्य, मनुष्यों तथा पशुओं के प्राणों की रक्षा सरकार का सर्वप्रथम और महत्वपूर्ण कर्तव्य है। किसी भी सरकार को ऐसे नियमों में भेदभाव नहीं बरतना चाहिए। इस कलयुग में किसी शुद्ध हृदय वाले व्यक्ति के लिए राज्य द्वारा इस प्रकार की प्राणियों की सुनियोजित कत्ल देखना भयावह है। महाराज परीक्षित बैल की आंखों में अश्रु देखकर शोकाकुल हो रहे थे और उन्हें यह देखकर आश्चर्य हो रहा था कि उनके उत्तम शासन में ऐसे अभूतपूर्व घटना कैसे घट रही है। जहाँ तक जीवन का संबंध है, मनुष्य तथा पशु समान रूप से संरक्षित थे। यही ईश्वर के राज्य की रीति है। श्लोक नंबर नौ। मा सौरभे यात्र शुचो वियतु ते वृषलाद भयम मा रोधिरंभ भद्रम ते खलानाम मयि शास्त्री। हे सुरभि पुत्र, अब तुम और शोक ना करो। तुम्हें इस अधम जाति के शूद्र से डरने की आवश्यकता नहीं है। तथा हे गोमाता, जब तक मैं शासक या खलों के दमनकर्ता के रूप में हूँ, तब तक तुम्हें रोने की आवश्यकता नहीं है। तुम्हारा सभी प्रकार से कल्याण होगा। तात्पर्य, बैलों, गायों तथा अन्य समस्त पशुओं की सुरक्षा तभी हो सकती है जब राज्य का शासन महाराज परीक्षित जैसे शासक द्वारा चलाया जाए। महाराज परीक्षित ने गाय को माता कहकर इसलिए संबोधित किया क्योंकि वे सभ्य द्विज क्षत्रिय राजा थे। सुरभि उन गायों को कहते हैं जो वैकुंठ ग्रहों में रहती हैं और जिन्हें भगवान श्री कृष्ण स्वयं चराते हैं। जिस प्रकार सारे मनुष्य श्री भगवान के रूप आकार के अनुसार बनाए गए, उसी प्रकार समस्त गायें वैकुंठ की सुरभि गायों जैसी बनाई गई हैं। भौतिक जगत में मानव समाज मनुष्यों को सभी प्रकार का संरक्षण प्रदान करता है, किंतु सुरभि की उन संतानों को जो चमत्कारी पेय अर्थात दूध देकर मनुष्य को संरक्षण प्रदान करती हैं, उनको सुरक्षा प्रदान करने वाला कोई कानून नहीं है। लेकिन महाराज परीक्षित तथा सभी पांडव गाय तथा बैल की महत्ता से पूर्ण रूप से परिचित थे और वे गो हत्यारे को सभी प्रकार के दंड देने हेतु तैयार रहते थे, जिसमें मृत्यु दंड भी सम्मिलित था। कभी कभी गो रक्षा हेतु आंदोलन होते रहते हैं, किंतु धर्मात्मा शासकों तथा पर्याप्त कानूनों के अभाव में गाय तथा बैल को सुरक्षा प्रदान नहीं की जा सकी। मानव समाज को चाहिए कि गाय तथा बैल की महत्ता को समझे और महाराज परीक्षित की तरह इन्हें सभी प्रकार का संरक्षण प्रदान करें। गाय तथा ब्राह्मण संस्कृति की रक्षा करने पर श्री भगवान अत्यंत प्रसन्न होंगे और हमें वास्तविक शांति प्रदान करेंगे, क्योंकि वे गाय तथा ब्राह्मणों के प्रति अत्यंत दयालु हैं। गो ब्राह्मण हिताय। श्लोक नंबर दस। यस्य राष्ट्रे प्रजा सर्वास्त्र स्यस्ते साध्व साधुभिः तस्य मतस्य नश्यन्ति कीर्ति रायुर्भगो गतिः। श्लोक नंबर ग्यारह। एष राज्ञां परो धर्मो ह्यार्तानां मर्तिनिग्रह अत एनं वदिष्यामि भूत द्रुहमसक्तमम्। हे साध्वी, यदि राजा के राज्य में भी सभी प्रकार के जीव त्रस्त रहें तो राजा की ख्याति, उसकी आयु तथा उसका उत्तम पुनर्जन्म नष्ट हो जाते हैं। यह राजा का प्रधान कर्तव्य है कि जो पीड़ित हों सर्वप्रथम उनके कष्टों का शमन किया जाए। अतएव मैं इस अत्यंत दुष्ट व्यक्ति को अवश्य मारूंगा, क्योंकि वह अन्य जीवों के प्रति हिंसक है। तात्पर्य, जब किसी गांव या नगर में जंगली पशु उत्पात मचाते हैं तो पुलिस या दूसरे लोग इन्हें मारने की कार्यवाही करते हैं। इसी प्रकार सरकार का कर्तव्य है कि वह समस्त असामाजिक तत्वों को यथा चोरों, डकैतों तथा हत्यारों को तुरंत मार डाले। वही दंड पशु बंदिकों को भी दिया जाना चाहिए, क्योंकि पशु भी राज्य की प्रजा है। प्रजा का अर्थ है जिसने राज्य में जन्म लिया हो वह, और इसमें मनुष्य तथा पशु दोनों सम्मिलित हैं। जो भी जीव राज्य में जन्म लेता है उसका मूल अधिकार है कि वह राजा के संरक्षण में रहे। जंगल के पशु भी राजा की प्रजा हैं, अतएव उन्हें भी जीने का अधिकार है। तो भला गाय तथा बैल जैसे घरेलू पशुओं के विषय में क्या कहा जा सकता है? यदि कोई जीव किसी अन्य जीव को डराता है तो वह अत्यंत दुष्ट है और राजा को चाहिए कि वह तुरंत ऐसे उत्पाती का वध कर दे। जिस प्रकार उत्पात मचाने वाले जंगली पशु को मार दिया जाता है, उसी प्रकार जो व्यक्ति जंगली पशुओं या अन्य पशुओं को वृथा ही मारता या त्रस्त करता है, उसे तुरंत दंडित किया जाना चाहिए। ईश्वरीय विधान के अनुसार समस्त जीव चाहे वे जिस स्वरूप के हों, श्री भगवान की संतान है और किसी को अन्य पशु को मारने का कोई अधिकार नहीं है, जब तक ईश्वर विधि संहिता उसकी आज्ञा ना दे। बाघ अपने जीवन निर्वाह हेतु छोटे छोटे पशुओं को मार सकता है, किंतु मनुष्य अपने निर्वाह हेतु किसी पशु को नहीं मार सकता। यह उस ईश्वर का विधान है जिन्होंने यह नियम बनाया है कि एक पशु दूसरे को खाकर जीता है। इसी प्रकार शाकाहारी भी अन्य जीवों को खाकर जीवित रहते हैं। अतएव नियम यह है कि ईश्वरीय विधान में जो भी निश्चित है, उसी के अनुसार विशेष जीवों को खाकर जीव को जीवित रहना चाहिए। श्री ईशो उपनिषद का निर्देश है कि मनुष्य को श्री भगवान के निर्देश अनुसार रहना चाहिए, अपनी इच्छा के अनुसार नहीं। मनुष्य ईश्वर द्वारा प्रदत्त विभिन्न प्रकार के अन्नों, फलों तथा दूध से जीवन यापन कर सकता है और कुछ विषयों को छोड़कर उसे पशु मांस खाने की आवश्यकता नहीं है। कभी कभी दार्शनिक तथा विद्वान कहा जाने वाला मोहग्रस्त राजा या प्रशासक भी अपने राज्य में पशु वध केंद्र चलाने की अनुमति यह जाने बिना दे देता है कि पशुओं के उत्पीड़न से ऐसा अल्पज्ञ राजा या प्रशासक नरक को जाता है। प्रशासक को अपनी प्रजा जिसमें मनुष्य तथा पशु दोनों आते हैं, उनकी सुरक्षा के प्रति सतर्क रहना चाहिए और पूछताछ करते रहना चाहिए कि कहीं पर कोई जीव किसी अन्य जीव को सता तो नहीं रहा। सताने वाले जीव को तुरंत ही पकड़कर मार डालना चाहिए, जैसा कि महाराज परीक्षित ने संकेत दिया। जनता की सरकार को या जनता द्वारा चलाई जाने वाली सरकार को अल्पज्ञ सरकारी लोगों की इच्छा अनुसार निर्दोष पशुओं के वध की आज्ञा नहीं मिलनी चाहिए। उन्हें शास्त्रोक्त ईश्वर की संहिता को जानना चाहिए। महाराज परीक्षित यहाँ उद्धरण देते हैं कि ईश्वर की संहिता के अनुसार चिंता रहित राजा या प्रशासक अपनी ख्याति, आयु, बल तथा अंत में उन्नतिमय जीवन तथा मृत्यु के पश्चात मोक्ष प्राप्त करने के अवसर को खतरे में डाल देता है। ऐसे अल्पज्ञ मनुष्य अगले जीवन के अस्तित्व में भी विश्वास नहीं करते। इस श्लोक की टीका करते समय हमारे समक्ष एक महान आधुनिक राजनेता का वक्तव्य है, जिसकी हाल ही में मृत्यु हुई और जो अपनी अंतिम इच्छा व्यक्त कर गया है, जिससे महाराज परीक्षित द्वारा व्यक्त की गई ईश्वरीय संहिता के विषय में उसका अज्ञान प्रकट होता है। यह राजनेता ईश्वरीय संहिता से इतना अनभिज्ञ था कि उसने लिखा है, मैं ऐसे किन्हीं अनुष्ठानों में विश्वास नहीं करता और विधि के रूप में उनका पालन करना तो एक प्रकार का छलावा और अपने आप को तथा अन्य व्यक्तियों को धोखा देना होगा। इस विषय में मेरी कोई धार्मिक भावना नहीं है।
जब हम आधुनिक युग के महान राजनेता के इस वक्तव्य एवं महाराज परीक्षित के वक्तव्य में अंतर ढूंढते हैं तो हमें जमीन आसमान का अंतर दिखता है। महाराज परीक्षित शास्त्रीय संहिता के अनुसार धर्मात्मा थे, जबकि आधुनिक राजनेता अपनी निजी विश्वास तथा भावना के अनुसार चलता है। इस संसार का कोई भी महान पुरुष आखिर बद्ध जीव ही है। उसके हाथ पैर भौतिक प्रकृति की रस्सी से बंधे हैं, फिर भी वह अपने मनमाने विचारों द्वारा कर्म करने हेतु अपने आप को स्वतंत्र समझता है। निष्कर्ष यह है कि महाराज परीक्षित के काल में मनुष्य सुखी थे और पशुओं को समुचित संरक्षण दिया जाता था, क्योंकि प्रशासक ना तो मनमानी करता था, ना ईश्वरीय नियम से अनभिज्ञ होता था। अल्पज्ञ श्रद्धा विहीन प्राणी ही ईश्वर के अस्तित्व की उपेक्षा करने का प्रयत्न करते हैं और बहुमूल्य मानव जीवन की बाजी लगाकर अपने आप को धर्मनिरपेक्ष होने का दावा करते हैं। मानव जीवन विशेष रूप से ईश्वर के विज्ञान को जानने हेतु मिलता है, लेकिन अल्पज्ञ प्राणी विशेषतया इस कलयुग में ईश्वर को यथार्थ रूप में जानने के बदले धार्मिक विश्वास तथा ईश्वर के अस्तित्व के विरुद्ध प्रचार करते हैं। यद्यपि वे जन्म, मृत्यु, जरा तथा व्याधि के लक्षणों द्वारा ईश्वरीय नियमों से जकड़े रहते हैं। श्लोक नंबर बारह। को वृश्चत तव पादाम स्त्रीन सौरभे चतुष्पद मा भुवंस्तव वावशा राष्ट्रे राज्ञाम कृष्णा अनुवर्तिनाम। उन्होंने महाराज परीक्षित ने बैल को बारंबार संबोधित करते हुए इस प्रकार पूछा, हे सुरभि पुत्र, तुम्हारे तीन पांवों को किसने काट लिया है? उन राजाओं के राज्य में जो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण के नियमों के आज्ञाकारी हैं, तुम्हारे समान दुखी कोई नहीं है। तात्पर्य, समस्त राजाओं के राजाओं या प्रशासकों को भगवान श्री कृष्ण की संहिताएं सामान्यतया श्रीमद् भगवद गीता तथा srimad Bhagavatam जाननी चाहिए और उन्हीं के अनुसार मनुष्य को जीवन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए कर्म करना चाहिए, जिससे भौतिक जीवन के संपूर्ण कष्ट विनष्ट हो जाएं। जो मनुष्य भगवान श्री कृष्ण की संहिताओं को जानता है, उसे यह गति बिना कष्ट के मिल सकती है। श्रीमद् भगवद गीता में संक्षेप में हम ईश्वर की संहिताएं समझ सकते हैं और srimad Bhagavatam में उनकी विस्तृत व्याख्या हुई है। जिस राज्य में भगवान श्री कृष्ण के आदेशों का पालन किया जाता है, वहाँ कोई दुखी नहीं रहता। जहाँ ऐसा नहीं होता, वहाँ प्रथम लक्षण यह है कि धर्म के प्रतिनिधि के तीन पांव कट जाते हैं, फिर कष्टों की झड़ी लग जाती है। और जब भगवान श्री कृष्ण साक्षात विद्यमान थे, तब भगवान श्री कृष्ण के आदेशों का निसंदेह पालन होता था, किंतु उनकी अनुपस्थिति में ऐसे आदेशों का srimad Bhagavatam के पृष्ठों में ऐसे अज्ञानी मनुष्यों के मार्गदर्शन के लिए अंकित कर दिया गया है जो उच्च पदों पर स्थापित है। श्लोक नंबर तेरह, आख्याही वृषभद्रम व साधु नाम कृताग साम आत्म वेरूप्य कर्तारम पार्थनाम कीर्ति दूषणम। हे ऋषभ, तुम निरपराध हो और पूर्णतया निष्ठावान हो, अतः मैं तुम्हारे कल्याण की कामना करता हूँ। कृपया मुझे अंग भंग करने वाले दुष्ट के बारे में बताओ जो पृथा के पुत्रों के यश को कलंकित कर रहा है। तात्पर्य, महाराज श्री रामचंद्र तथा उनके पद चिन्हों पर चलने वाले राजा जैसे पांडवों तथा उनके वंशजों के यश को भुलाया नहीं जा सकता, क्योंकि उनके राज्य में निरपराध तथा निष्ठावान जीव कभी कष्ट नहीं पाते थे। बैल तथा गाय अत्यंत निरपराधी जीवों के प्रतीक हैं, क्योंकि इनके मल तथा मूत्र को भी मानव समाज उपयोग में लाता है। पृथा पुत्रों के वंशज यथा महाराज परीक्षित को भय था कि उनकी ख्याति विनष्ट होगी, किंतु आजकल के नेता ऐसे निरपराध पशुओं का वध करने से भी डरते नहीं। यही वह अंतर दिखता है जो उन धर्मात्मा राजाओं के शासन में तथा ईश्वर के आदेशों के ज्ञान से शून्य निष्ठाहीन शासकों द्वारा शासित आधुनिक राज्यों में होता है। श्लोक नंबर चौदह, जने नागस्यंघम युझण सर्वतोस्य च मद्भयं साधूनां भद्रमेव स्याद साधु दमने कृते। निरपराध जीवों को जो कोई भी कष्ट पहुंचाता है उसे चाहिए कि विश्व में जहां कहीं भी हो मुझसे डरे। दुष्टों का दमन करने से निरपराध व्यक्ति को स्वतः लाभ पहुंचता है। तात्पर्य, बेईमान दुष्ट मनुष्य राज्य के कायर तथा नपुंसक शासन अध्यक्षों के कारण फूलते फलते हैं, किंतु जब शासनाध्यक्ष राज्य के किसी भी कोने के सभी प्रकार के बेईमान दुष्टों का दमन करने में समर्थ होते हैं तो वे पनप नहीं पाते। जब दुष्टों को दृष्टांत के रूप में दंडित किया जाता है तब समस्त सौभाग्य स्वतः प्राप्त होता है। जैसा कि पूर्व में कहा जा चुका है, यह राजा या प्रशासक का मुख्य कर्तव्य है कि वह शांत निरपराध प्रजा को सभी प्रकार से सुरक्षा प्रदान करे। श्री भगवान के भक्त स्वभाव से शांत तथा निरपराध होते हैं, अतएव यह राज्य का मूल कर्तव्य है कि वह हर एक को भगवत भक्त बनने में सहायता करे। इस प्रकार स्वतः ही समस्त नागरिक शांत तथा निरपराध होंगे। तब राजा का एकमात्र कर्तव्य रह जाएगा बेईमान दुष्टों का दमन करना। इससे संपूर्ण मानव समाज में शांति तथा एकता आएगी।
हरे कृष्णा। आज का पठन हम यहीं समाप्त करेंगे और कल हम पंद्रहवें नंबर के श्लोक से फिर से पढ़ना शुरू करेंगे। तब तक आप जपते रहिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरि बोल।